नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे पाठ्य मुक्तक और गय मुक्तक काव्य में अंतर। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। तो मैंने एक तरफ़ लिख रखा है पाठ्य मुक्तक काव्य और एक तरफ़ लिख रखा है मैंने गय मुक्तक काव्य। कभी भी अंतर आते हैं तो आपको इसी प्रकार लिखना चाहिए। कुछ बच्चे ऊपर नीचे लिख देते हैं, बीच में लाइन खींचकर आपको अंतर लिखना चाहिए। तो सबसे पहला अंतर है पाठ्य मुक्तक काव्य पढ़े जाते हैं। जो पाठ्य मुक्तक काव्य होते हैं दोस्तों, वो पढ़ने लायक होते हैं, जबकि गय मुक्तक काव्य गाए जाते हैं। जो पाठ्य मुक्तक काव्य हैं ये तो सिर्फ़ पढ़े जाते हैं, जबकि गय मुक्तक काव्य गाए जाते हैं। दूसरा है, इनमें एक ही भाव की गहनता होती है, यानी पाठ्य मुक्तक काव्य में एक ही भाव की गहराई होती है, जबकि गय मुक्तक काव्य में संगीतात्मकता होती है। इसमें संगीतात्मकता होती है और संगीत बदलता भी रहता है। तीसरा है, पाठ्य मुक्तक काव्य आधुनिक काल की कविताओं में देखने को मिलता है, यानी जो पाठ्य मुक्तक काव्य है वो अधिकतर रूप से आधुनिक काल की कविताओं में देखने को मिलता है, जबकि गय मुक्तक काव्य आदिकाल, भक्ति काल व रीति काल की कविताओं में देखने को मिलता है। ठीक है ना। गय मुक्तक काव्य आधुनिक काल की कविताओं में भी देखने को मिल जाता है। पाठ्य मुक्तक काव्य के हम कुछ उदाहरण देखते हैं, जैसे सुमित्रा नंदन पंत की काव्य कविता है पतझड़, फिर है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता वह तोड़ती पत्थर इलाहाबाद की सड़कों पर। गय मुक्तक काव्यों के उदाहरण सूरदास के काव्य, तुलसीदास जी के काव्य, कबीर के दोहे, रहीम के दोहे, बिहारी के दोहे, मीरा के पद आदि, ये सब गय मुक्तक काव्य हैं। जैसे देखिए दोस्तों, पाठ्य मुक्तक काव्य ये एक दसवीं कक्षा का पाठ है कन्यादान। अब ये सिर्फ पढ़ा जाने लायक काव्य है। कितना प्रमाणिक था उसका दुख, लड़की को दान में देते वक्त जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। लड़की अभी सयानी नहीं थी, अभी इतनी भोली सरल थी कि उसे अपना सुख का आभास तो होता था, लेकिन दुख बाँचना नहीं आता था। पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की, कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की। यानी कि ये काव्य है, परंतु ये पाठ्य मुक्तक काव्य है क्योंकि ये पढ़े जाने योग्य है। जबकि गय मुक्तक में जैसे कि हम कबीरदास जी का दोहा देते हैं, जैसे कि जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान। मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान कबीरा, पड़ा रहने दो म्यान। इसी प्रकार मीरा की कुछ पंक्तियाँ हैं। हेरी मैं तो प्रेम दीवानी मेरो दर्द न जाने कोई। सूरदास जी के हैं, उधो तुम हो अति बड़ भागी। तो ये सब गाने योग्य काव्य हैं और ये पढ़ने योग्य काव्य हैं। जो पढ़ने योग्य होते हैं उन्हें बोलते हैं पाठ्य मुक्तक, और जो गाए जाने वाले योग्य होते हैं उन्हें बोलते हैं गय मुक्तक। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।